मेलडी माडी मा, मेलडी माता सोराष्ट की एक प्रसिद्ध देवी हैं और इनके बारे में जानना चाहा है हमारे एक भक्त ने, हमारे एक सब्सक्राइबर ने, जिनको आज हम मेलडी माता की कथा ये कहानी सुनाने जा रहे हैं जो पुरच्च लिते हैं नमोस्तिते महामाय मातंगी मुड इश्वन सर्वकस्त हरे देवी भक्ति मुक्ति प्रतायनी धर्मारने स्किता देवीर जारने संस्थिता रक्ष रक्ष महादेवी मोड कुलो धारिनी धर्मारने तुर्तिस्ताने संस्थिता भवतारिनी दुष्ट कल्नात की धाता शामला मोड़ जनहावन्दी का माता जी मोड़ कुले प्रबाकर सुद्धी प्रदेदेवी अस्ता दस्धु ठारे जै माता मेलरी गुजरात में माड़ी माता जी को कहा जाता है जो हिंदी भाषी लोगें उनकी जानकरी के लिए बता रहा हूं में और माता को माड़ी बोलते हैं इसलिए मेलरी माड़ी उन्हें कहा जाता है माड़ी मेलरी यह मेलरी माड़ी जो भी बोलने में आपको सहसर लगें उस तरीके से आप माता मेलरी भी बोल सकते हैं जब आप जानते हैं कि देवी के आवतार जब जब भी हुए है चाहे जहां जिस भी छेतर में हुए जिस भी सुरूप में हुए है रूप में हुए है निरंतर आवतार होते रहें देवी के और कई प्रचलित देवियां हैं उनमें से एक है मेलडी माता इनोंने भी एक असूर का संगार किया था उस असूर का नाम था अमरुवा अमरुवा जो देते था ये इसको भी वताय गया कि काफी वलशाली था और काफी देवी देवताओं के इसने चक्के छोड़ा दिये थी और उनको स्वर्ग से उतरने पर विवश कर दिये था सभी देवताओं युद्ध में परास्त होने लगे उनकी शक्ति और बल का च्छय होने लगा और देवताओं को मिलने वाला भोग परसादादी बंद होने लगा और यह सब अमरुवा पलपुर्वक ग्राण करने लगा सभी देव क्रोधित हुए और अपने अपनी शक्तियों से उसके उपर प्रहार किया परन्तु वे उसके प्रहार को अमरुवा जो है नश्ट कर देता था सभी देवताओं का प्रहार जो था व्यर्थ जा रहा था सभी पुनह से देवी शक्ति की शरण में गए अराधना की पूजा अर्चना की और पुनह से देवी ने कहा कि देवताओं को उनकी अपनी गलती भी उन्होंने बताई कि आप अपने तप और बल का जो है संचय नहीं करते उनका नाश कर देते उनका नश्ट कर देते भक्तों को नये लोगों को नये साधोकों को इस बत से शिक्षभी लेना चाहिए कि हमें थोड़ा सा भी अगर हम पूछ करते हैं तो उसको उचल उचल कर इंदर उधर बखान नहीं करने चाहिए और ऊसको और अम्रुवा के उपर प्रहार किया, अम्रुवा जब देवी से परास्त होने लगा था उसके समझ में आ गया कि एक ही तो इस्त्री है जो बार-बार सभी दुष्टों का नाश करती है, मेरे पुराने असुर लोगों का नाश किया है, असुर कुल का नाश करने के लिए जब वहां से भागा और भाग करके उसने देखा कि रास्ते में एक मरी हुई गाय पड़ी है, तो वह उसके शरीर में जाकर के घुस गया, अब देवी देवताओं को तो जैसे ही पता चला, कि ये शरीर में घुस गया है, गो माता का तो बड़ा अधर करते हैं, गो माता के म गाय माता है, जिन्दा का सम्मान है, तो मरी हुई गाय माता का भी सम्मान है, उन्होंने का इस गाय माता का तो करिया करम करना चाहिए, उनका अस्त वेस्त शरीर हम नहीं कर सकते हम उस शरीर की मरत गाय के देह का हम अपमान नहीं कर सकते, तो हम इसको केसे वहां से निकालें क्रोध में भर गए देउता और देवी के आगे इस्तुती गान करने लगे तब देवी ने भी सोचा कि अब कुछ और लिला ही करना पड़ेगी देवी ने क्रोध में हातों को मसला और हमके हाथ से मेल जब निकलने लगा तब जिस परकार उनके मेल से गणपती की रचना हुई थी उसी परकार माता मेलली की रचना देवी ने की तब देवी उमारूप से वहां उपस्थित हुए तब उनको उम्या माता कहा गया और उम्या माता के हाथ के मेल से इनका जन्म हुआ है मेलडी माता का एक छोटी सी कन्या के रुप मे उत्पन हुई और जब ये उत्पन हुई तो उन्हेंने कहा कहीए माता आपने मुझे क्यों उत्पन किया है किस कारण से उत्पन किया है और ये सब ही देवता लोग इस परका से क्यों एकत्र हुए हैं उसका कारण मुझे बताईए दब देवी ने कहा कि मैं तुम्हें अपनी समस्त शक्तियों से संपन्न करती हूं और उन सब शक्तियों के सहित मैंने तुम्हारा निर्मान किया है चुकि तुम्हारा निर्मान मेल से हुआ है अर्था तुम मेली हो मेली माता हो तुम इस म्रत गाय के शरीर में जाकर उस दानव को बाहर निकालो जिसका मैं संगहार करना चाहती हूँ तुम उसको संगहार करो उसको बलपुर्वक्यच करके लाओ या तुम मेरे समक्षों से प के शरीर में प्रवेश करती हैं और अम्रुवा नामक जाच्टे को बाहर निकालती हैं मृतगाय के शरीर से जैसे ही अम्रुवा बाहर आया तो वो गड़गडा ने मिम्यने लगा परंतु देवी ने उस पर कोई दया नहीं दिखाई तब उस कन्यास के हातों ही उस इस प्रकार से देवी मेलड़ी माता का देवी के हातों के मेल से जन्म होना बताया गया और उनका प्रादुर भाव हुआ अब देवी ने जब कहा कि अब मेरा कारे कैसा माप्त हो गया है माता आपने मुझे जन्म दिया है आपने मुझे इस परकार उत्पन किया है तो क्या आप मुझे अब नश्ट कर देंगी तब देवी ने कहा नहीं कल्यूग में इस तरह के और भी दानव होंगे जो सभी नियम आदी का तिलांजली दे करके कई प्रकार से भक्तों को गश्ट प्रदान करेंगे तो उन सभी से तुम्हें जन कल्यान करना है जनता की रक्षा करनी है और अब तुम्हें यहां निवास करना है जहां जहां शुद्ध सात्विक सक्तियां नहीं पहुँचती हैं उन सभी जगे पर तुम्हें जाकर उनकी रक्षा करनी है सभी सात्वे कृती से चलने वाले लोगों का तुम्हें कल्यान करना है उनकी रक्षा के लिए तुम्हें तत्पर रहना है ताकि कल्यूग में दुष्ट शक्ती और अशुद्ध रिती से चलने वाली शक्तियों से उनकी रक्षा हो सके और वे मेरी भक्ती, मेरी इस्तूती, मेरी वंदना आदी निश्चिन्त होकर कर सके तब माता की आग्या से मेलडी माता ने कहा बताईए अब मुझे क्या करना है तो जिस प्रकार सभी उत्पन जीवों को एक देहधारी गुरू के आवशक्ता होती है उसी प्रकार देवी ने उन्हें मां चामुंड़ा की शरण में भेजा और कहा आगे का मार्गदर्शन आप देवी चामुंडा से प्राप्त करें सλά लेक्ष में के सब्सक्राइब कर हो अगर आधिक बड़ा को हम अच्छी उप overlसी नहीं दीते कि विक्रत या ऑन विभात्स स्व रूंप जो है देवी महाकाली को सब्षब मैं जानते हैं मिआ और अधिक रोज में हो जाती हैं रख्तवीच का संघार कड़ती हैं चंड मुंड का संघार कड़ती हैं तो वहीं उनके विभत स्वरूप है और जो समस्त तामसिक रितियों से पूजा जाने वाला स्वरूप है उनके पास जब मेलडी देवी को भेज दिया जो अपने प्रिशा देना होगी और वे उन्हें कामक्या वन की और भेज देती हैं और कहती हैं जहां तंत्र मंत्र और इससे जुड़ी समस्त शक्तियां को चलाने वाले उनका प्रयोक करने वाले उन्हें सिद्ध करने वाले असंख तांत्रिक और शुद्ध और अशुद्ध रिती से काम करने वाले लोगों का जहानिवास है तो मैं वहाँ जाना होगा और वहाँ अपनी शक्तियों से मुझे प्रसन करना होगा वहाँ यानि कि उनकी प्रिशा ले रही है कि आप वहाँ किस तरह जाओगे क्या करोगे मुझे तुम्हारी कारे च्छमता देखना है तब वहाँ ज तो तमाम तरह की शक्तियां सिद्यां है जिन सभी की था पाना मेरे लिए सब्भाव नहीं है तो वे क्या कर दिए जिस प्रकार आपने देखा होगा संजीबनी बुटी के लिए वहनवाज जाते हैं तो किते हैं कि सभी उशिद्यां पुरा पहाड़ उठाना ते हैं कुछी प सब्सक्राइब कर देती हैं और तब देविचामंडा उन्हें शिष्य के रूप में स्विकार कर लेती हैं और उन्हें संपन्न शक्ति सिद्यों से संपन्न कर उनको जो है सोराष्ट्र चेत में सदा सदा के लिए निवास करने हैं तू कह देती हैं और आज बरतमान में सोशल मीडिया और यूट्यूब और तमाम जो भी एक दूसरे से जुड़ने के अवसर हमें प्राप्त होते हैं सभी प्रचलित देवियों के किस्से कहानी कथा हैं एक दूसरे छेतर की और अगरसर ह हो रही हैं और सभी शक्तियों का प्रचार प्रसार एक छेत्र से बढ़कर अन्य छेत्रों में हो रहा है पहले भी होता था परंतु उतना अधिक नहीं होता था वे एक छेत्री देवियों के रूप में ही पूजी जा रही थी परंतु अब उनका विस्तार बहुत अधिक होत रहा है एक छेत्र से कि निकल कर वे अनेक छेत्रों तक पहुंशती जा रही है one recognize यही है कि मेलडंवा northwestו का भी आप साथ विग लोगों की रख्षा के लिए ही इस प्रकार की तामसिक देवी की या तामसिक जवगों पर अशुद जगों पर जा सकने वाली देवी की रचना या निर्माड किया गया था जिससे की या उनको इसा कहें कि शिक्षित क्या गया था कि जिससे की वे हर जगह जाने में सामर्थेवान हो हर जगह जा सके और सात्विकृति से चल सक्षित रख सकें और अपने कारेयों को आगे पढ़ा सकें इनकी देवी की इस्तुती पूजा पाथ आदिसामगरी चालीसा आरती पूजनकिर्तन सभी आपको इंटरनेट पर मिल जाएगा आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं कई लोगों ने इनके वीडियो डाल आपको दीये कि माता मेशली कोन है किस झे Paris की है और वे क्या करती हैं किन लोगों की लिए कार गरती है और उनका कार गरने का तरीका क्या है तो सी रास्ट्र में ही आप पाएंगे कि माता मातंगी मोडेश्वरी भी वहीं है और माता बहुचरा उनकी पशक्ठियों के ही प्रादुर्भाव से उत्पन्न हुए जाए मोडेश्वरी बोल भॉम्वनिक्यमिनाव अप्लाल्यंति मदाल्शाम मंजुल वाग वुलासाम महेंद्र निलम ध्यूति कोम लांगी मतंग अन्यामन साय स्मराइवी